आज हम देखने वाले हैं BA third year geography file की सीट नंबर थर्ड, जिसकी विधि है साधारण शंकु प्रक्षेप विधि। आखिर शंकु प्रक्षेप विधि क्या होती है यह भी जानेंगे और साथ ही में देखेंगे इसका डायग्राम किस प्रकार बनेगा विद डिटेल के साथ। इसका डायग्राम जो बनेगा कुछ इस प्रकार बनेगा। ये डायग्राम कंप्लीट किस प्रकार बनेगा, किस किस तरह से इनके चाप काटें, वो सब हम वीडियो में आगे देखेंगे। तो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑन कर लें, क्योंकि मैं वीडियो बीए से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूं जो कि आपके लिए बहुत ही उपयोगी सिद्ध हो सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आप सभी का पुनः स्वागत है Live study lifetime पर। आज हम देखने वाले हैं बीए पार्ट थर्ड ईयर की ज्योग्राफी फाइल की सीट नंबर थर्ड, सीट सेकंड और सीट फर्स्ट की वीडियो अपलोड कर चुके हैं। तो आज हम जो डायग्राम बनाएंगे उस विधि का नाम है साधारण शंकु प्रक्षेप विधि। इससे पहले हमने बनाई थी बहुशंकु प्रक्षेप विधि और इससे पहले बनाई थी समक्षेत्र प्रक्षेप विधि। हम तीन विधि बना चुके हैं और आज जो हमारी थर्ड है वो है साधारण शंकु प्रक्षेप विधि। यह sheet BA part third year geography की फाइल में सीट थर्ड के बनाई जाती है। डायग्राम बनाने से पहले हम क्वेश्चन को पढ़ेंगे और उसमें जो कैलकुलेशन होगी उसे भी जानेंगे। साथ ही में यह हम सर्वप्रथम जान लें कि आखिरकार ये प्रक्षेप विधि होती क्या है। तो देखिए, प्रक्षेप विधि की जो परिभाषा होती है वो यह होती है, अगर मैं इसकी परिभाषा आपको मोटे तौर पर बताऊं तो इसकी परिभाषा यह है कि ग्लोब की अक्षांश और देशांतर रेखाओं के जाल को कागज़ पर प्रदर्शित करना ही एक प्रकार की प्रक्षेप विधि है। यह अलग अलग में से साधारण शंकु प्रक्षेप विधि। इसमें मोटे तौर पर अगर मैं आपको अगर रफली समझाऊं कि इसका डायग्राम किस प्रकार का बनता है तो देखिए इसका जो डायग्राम बनेगा वो कुछ इस प्रकार का बनेगा। इसमें बोला गया है साधारण शंकु प्रक्षेप विधि, यानी कि कोई भी एक शंकु जैसी आकृति होगी कुछ इस प्रकार की, जिसमें हमें अक्षा अक्षांश रेखाएं और देशांतर रेखाओं को दर्शाना होगा। यही होती है साधारण साधारण शंकु प्रक्षेप विधि। प्रक्षेप विधि यानी कि अक्षांश और देशांतर रेखाओं को कागज पर जाल को दर्शाना। वह इस बात से यहाँ पे जो मेन मुद्दा है वो यह आता है कि हर विधि में अलग अलग बोला जाता है। किसी में समक्षेत्र प्रक्षेप विधि में हमें दर्शाना होता है तो किसी में बहुशंक प्रक्षेप विधि और कहीं पे साधारण शंकु प्रक्षेप विधि। तो आज हम जो करेंगे वो साधारण शंकु प्रक्षेप विधि होगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं प्रश्न के। प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, देखिए प्रश्न कह रहा है निम्नलिखित विकर्णों के आधार पर एक मानक अक्षांश वाला साधारण शंकु प्रक्षेप की रचना कीजिए, जिसकी मापनी हमें लेनी है एक अनुपात बारह करोड़ पचास लाख। मानक अक्षांश यह रहेगा और 45 डिग्री उत्तर, मानक अक्षांश हमारा 45 डिग्री उत्तर रहेगा और क्षेत्र का विस्तार 0 डिग्री से 75 डिग्री उत्तरी अक्षांश तथा देशांतर का विस्तार रहेगा 60 डिग्री पश्चिम से 60 डिग्री पूर्वी देशांतर, और जो हमारा डिग्री का अंतराल रहेगा वो रहेगा 15 डिग्री का। ये किस किस तरह से रहेगा वो हम डायग्राम में आपको धीरे धीरे समझा देंगे। देखिए रचना में दी गई मापने के अनुसार लघुकृत पृथ्वी के गोले का अर्धव्यास, यानी कि हमारे जो गोला है, ग्लोब है, उसका अर्धव्यास आर बराबर पृथ्वी का वास्तविक अर्धव्यास अनुपात या फिर बटे निरूपक भिन्न का हर, यानी जो हमने मापनी ली है उसको डिवाइड कर देंगे हम पृथ्वी के वास्तविक अर्धव्यास से। तो हमारे पास जो आएगी वो आएगी पाँच पॉइंट जीरो आठ सेंटीमीटर।
तो चलिए शुरू करते हैं डायग्राम बनाना। किस प्रकार बनेगा विस्तार से एक चीज़ समझाता भी जाऊंगा और बताता भी जाऊंगा। तो देखिए सर्वप्रथम हम एक सरल रेखा खींचेंगे जिसकी लंबाई हमारे क्वेश्चन में आई थी पाँच पॉइंट जीरो सेंटीमीटर, पाँच पॉइंट आठ जीरो सेंटीमीटर की एक सरल रेखा खींचेंगे और उस पर एक लंब डालेंगे। याद रखिएगा सीट बनाते समय आपको जो डायग्राम बनाना है ये वाला सीट के लेफ्ट साइड बनाना है जितना हो सके उतना, क्योंकि राइट साइड हमारा जो शंकु प्रक्षेप बनेगा वो यहाँ पे बनेगा कुछ इस प्रकार इतना बड़ा, और ये हमारा बनेगा शंकु प्रक्षेप बनाने के लिए जो माप हम लेंगे वो इस डायग्राम से लेंगे। वो किस प्रकार होगा सब कुछ आगे वीडियो में देखते रहेंगे। अब कुछ प्रकार हम कुछ इस प्रकार हम इस सरल रेखा पर एक लंब डाल देंगे। लंब की कोई लंबाई फिक्स नहीं है, आप अधिक से अधिक ऊपर ले जाइए। ये क्या काम आएगा वो अभी आपको वीडियो में आगे दिख जाएगा डायग्राम में। अब हमें करना क्या है, अब हमें एक चाप भरना है प्रकाल में। कितना भरना है, इतना ही भरना है, पाँच पॉइंट जीरो आठ सेंटीमीटर। आप यहाँ से भी ले सकते हैं और नहीं तो प्रकाल में से भर सकते हैं, स्केल में से भी भर सकते हैं। उसके बाद में आपको यहाँ से बस एक चाप काटना है लंब तक, कुछ इस प्रकार। बस चाप काटने के बाद अब हमें इस पर जो कोण है वो डिग्रियाँ वो दिखानी है। वो किस अंतराल में दिखानी है, देखिए पैंतालीस डिग्री उत्तर अक्षांश हमें लेना है उसकी लंबाई। तो उसके लिए क्या करेंगे, देखिए सबसे पहले हमें अंतराल देखिए कि हमारा अंतराल कितना डिग्री का है, पंद्रह डिग्री का अंतराल है। अभी आपको समझ आएगा ये किस प्रकार है, किस प्रकार का अंतराल। देखिए आपको करना क्या है, अब आपको अब आपको चांदे की सहायता से इस पर पंद्रह डिग्री और पैंतालीस डिग्री के कोण काट लेने हैं, कुछ इस प्रकार, जिस तरह से आपने यहाँ पे इसको लगाया। और सर्वप्रथम लगाइए एक पंद्रह डिग्री का टिक, जिससे हमें पंद्रह डिग्री के अंतराल का पता लगेगा, और साथ में लगा लीजिए एक पैंतालीस डिग्री कोण का टिक। बस दो ही काफ़ी हैं क्योंकि हमें सिर्फ पैंतालीस डिग्री चाहिए। पैंतालीस और पंद्रह डिग्री कोण को काट कर कुछ इस प्रकार उन्हें ओ पॉइंट से मिला लीजिए, ये पंद्रह और ये पैंतालीस का। अब हमें करना क्या है, अब हमें शंकु प्रक्षेप विधि के लिए जो अक्षांश रेखा पैंतालीस डिग्री उसकी लंबाई चाहिए, तो किस प्रकार निकलेगी, देखिए वो इस प्रकार निकलेगी। आपको करना क्या है, हमको इसके हम नाम दे देते हैं ओ और सी, दो हमने नाम दे दिए। अब आपको करना क्या है, सी पॉइंट पर रखकर इस पर नब्बे डिग्री का एक कोण काटना है, एक नब्बे डिग्री का एक लंब काटना है और उसे हमारा जो ओ वाला लंब था उससे मिला देना है। कुछ इस प्रकार मैं अभी आपको दिखाता हूँ। इस प्रकार आपको इस पर रखना है और नब्बे डिग्री का एक लंब काटना है या फिर एक नब्बे डिग्री बनानी है, कुछ इस प्रकार से आपको, जो कि सीधा लंब से टकराए, ये बात ध्यान रखिएगा। यहाँ तक बस ये कोण है हमारा, ये नब्बे डिग्री का है, याद रखिएगा यह नब्बे डिग्री का। अब यह जो लंबाई आई है वह हमारी अक्षांश की लंबाई आई है, जो कि हम शंकु प्रक्षेप विधि में दर्शाएंगे अक्षांश की लंबाई। अब हमें करना क्या है, अब हमें देशांतर रेखा की लंबाई भी चाहिएगी पैंतालीस डिग्री पर। उसके लिए करना क्या है, उसके लिए सर्वप्रथम आपको ये जो पंद्रह डिग्री का अंतराल था उसका आप प्रकाल में चाप भरना है। यहाँ से भी भर सकते हैं आप, इस तरह से भर लीजिए आप पंद्रह डिग्री का अंतराल में।
आज सावधानी से भरिएगा और फिर आपको ओ पॉइंट पर रखकर और एक चाप हल्का सा फिर से इस प्रकार काटना है, जिस प्रकार मैं काट रहा हूँ। कुछ इस प्रकार चाप को काट देना है। अब हमें करना क्या है, अब हम स्केल की सहायता से 45 डिग्री वाले इस पॉइंट को, जिसे हम नाम दे देते हैं ई पॉइंट, इस वाले को, और हमें सीधा इस लंब से मिलाना है कुछ इस प्रकार, जिस प्रकार मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये मिल गया। इस प्रकार हमें इस लंब को इस लंब से मिलाना है, इसे हम एफ पॉइंट दे देते हैं और इस लंब के जो हमारा शिखर है इस वाले पॉइंट को हम नाम दे देते हैं। ये वाले को तो दे देते हैं ए नाम, और इसको जो नाम देंगे वो आप देख सकते हैं पी पॉइंट, और इसे दे देंगे हम बी पॉइंट, और इसे दे देंगे हम डी पॉइंट। तो अब इनसे आपको पहचाने में, अब हमें बस ई से और एफ तक का एक रेखा खींचनी थी। ये हमारी देशांतर की 45 डिग्री की जो रेखा है वो आ जाएगी। ये हमारा डायग्राम तैयार है। अब हमें बनाना है शंकु प्रक्षेप डायग्राम। दोनों डायग्राम जरूरी है बनाना और दोनों ही बनेंगे। तो चलिए अब शुरू करते हैं। शंकु प्रक्षेप बनाने के लिए सर्वप्रथम हम एक लंब खींचेंगे। इसकी माप निश्चित नहीं है, आप अपने हिसाब से खींच सकते हैं कितना भी बड़ा। अब देखिए इसमें करना क्या है। अब इस लंब पर हम सबसे पहले अक्षांश रेखा दर्शाएंगे जो कि हमारी 45 डिग्री रहेगी, जो कि हमें क्वेश्चन में बताया था। वो लंबाई कहाँ से लेंगे अक्षांश रेखा की, तो देखिए यहाँ से लेंगे। सी और पी पॉइंट की प्रकाल में आपको चाप भरना है। सी और पी का यहाँ से चाप भरना है और आपके इस लंब के ऊपरी केंद्र बिंदु से और एक चाप काट देना है कुछ इस प्रकार से। कुछ इस प्रकार से आपको चाप काट देना है। ये हमारा 45 डिग्री अक्षांश रेखा आ गई है। अब हमें जो अक्षांश रेखा लेनी है वो देखिए कितने लेनी है। देखिए जीरो डिग्री से 75 डिग्री उत्तरी अक्षांश लेना है। ये हमारी आई है 45 डिग्री। अब हमें चाहिए जीरो से 75 डिग्री, तो उसके लिए हम नीचे उतरेंगे 15-15 डिग्री अंतराल में, क्योंकि हमारे प्रश्न में 15 डिग्री का अंतराल दे रखा है। तो इससे नीचे हम 15 डिग्री का चाप काटेंगे जो 45 का वो 30 का दिखाएगा, फिर उसके नीचे एक चाप और काटेंगे वो दिखाएगा 15 का, और उसके नीचे एक और 15 डिग्री अंतराल का चाप काटेंगे वो हमारे 0 डिग्री का। और इसी प्रकार ऊपर दर्शाएंगे एक 60 का और एक पैंतालीस पचहत्तर का। तो देखिए वो चाप किस तरह काटना है। आपको जो 15 डिग्री अंतराल लेना है वो यहाँ से लेना है, जिस प्रकार हमने यहाँ पे काटा था। बी और डी के बीच का जो अंतराल है उसको अपने प्रकार में भरेंगे इस प्रकार, और यहाँ रखना है इस वाले बिंदु पर, और एक चाप नीचे की ओर काट देना है इस प्रकार से। अब ये हमारा 30 डिग्री अक्षांश रेखा गया। अब हम इस पर रखेंगे और एक चाप और काट देंगे। ये आ गया हमारा 30 डिग्री, और अब वो 30 आया था, ये 15 आ गया था और 15 आ गया, और अब एक 15 डिग्री का चाप और काटेंगे तो हमारा आ जाएगा 0 डिग्री अक्षांश रेखा कुछ इस प्रकार से।
अब हमें जिस प्रकार हमने नीचे चाप काटे थे पंद्रह डिग्री अंतराल के, उसी प्रकार ऊपर भी दो चाप काटेंगे। फर्स्ट जो कि हमारा साठ का कटेगा और जो सेकंड कटेगा वो हमारा कट जाएगा पिचहत्तर का, जो कि हमें चाहिए पिचहत्तर डिग्री अक्षांश से जीरो डिग्री अक्षांश। हमने चाप काट ली है कि अभी हमारा बन गया जीरो, पंद्रह, तीस, पैंतालीस, साठ और पिचहत्तर डिग्री अक्षांश रेखाओं के। अब इन्हें किस तरह काटना है देखिए, जिस प्रकार हमने यहाँ पे रखा था, इसको मैं पी पॉइंट नाम दे देता हूँ, आपको समझने के लिए आसानी जाएगी। जिस प्रकार हमने पी पॉइंट से रखकर पैंतालीस का काटा था, अब उसी प्रकार पी पर रखकर हम इस चाप को मिलाएंगे, रूल का ऑप्शन यहाँ रखेंगे और चाप काट देंगे कुछ इस प्रकार, जिस प्रकार हमने पहले काटा था ऐसे। ऐसे ही अब साठ पे रखेंगे और काट देंगे, और इसी प्रकार यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे भी। याद रखिएगा जो प्रकाल की नोक रहेगी वो आपको पी पॉइंट पर ही रहेगी और उस प्रकार ये सारी चाप कटेंगे। इस चाप पर ऐसे ही जो हमने इसका काटा था तीस वाला भी ऐसे ही, फिर पैंतालीस वाला, फिर साठ, पचहत्तर। अब ये देखिए ये हमारे हो गए जीरो, पंद्रह, तीस, पैंतालीस, साठ और पचहत्तर। ये हमारे अक्षांश, ये मैंने वैसे रफली लिखा है अभी, फिर जब पूरा डायग्राम बन जाएगा तो अच्छे से लिख देंगे। अब हमें करना क्या है, अब हमने अक्षांश रेखा तो खींच ली, अब हमें चाहिए देशांतर रेखा, वो भी पैंतालीस डिग्री के ऊपर। तो देखिए उसकी हमारी जो नाप मिलेगी, जो लंबाई मिलेगी वो कहाँ से मिलेगी, वो इसी डायग्राम से मिलेगी। वो लंबाई देखिए यहाँ पे है, ये जो हमने पैंतालीस डिग्री पे जो काटा था यहाँ पे चाप, ये हमारी देशांतर रेखाओं की लंबाई रहेगी। पी, एफ और ई वाला पॉइंट, कौन सा एफ और ई वाला पॉइंट आप चाप में भरेंगे प्रकाल में, और जो हमारा पैंतालीस डिग्री है उस पर चाप काटेंगे। अब देखिए कितनी डिग्री तक हमें देशांतर रेखाएं लेनी है, ये समझने की चीज़ें होती हैं, नहीं तो मैं आपको बता दूं बस इतने चाप काटना। देखिए साठ पश्चिम से साठ पूरब, यानी साठ डिग्री इधर लेनी है अपन को, साठ डिग्री इधर लेनी है। ये जो देशांतर हमारी ये जीरो डिग्री है, कितनी है, जीरो डिग्री देशांतर। तो बस अब प्रकाल को पैंतालीस डिग्री पर रखिए और चाप काटना स्टार्ट कर दीजिए। पंद्रह पंद्रह डिग्री के अंतराल पर ये चाप पैंतालीस वाले पर, किस पर, पैंतालीस वाले पर रखकर कुछ इस प्रकार और चाप काट देंगे। ये चाप कटेंगे हमारे देशांतर रेखा, जीरो कटा, अभी हमारा कट गया पंद्रह का, फिर जो नेक्स्ट काटेंगे वो कट जाएगा हमारा तीस का, फिर नेक्स्ट काटेंगे वो कटेगा पैंतालीस, और जो नेक्स्ट काटेंगे वो कट जाएगा हमारा साठ का। इसी प्रकार पूर्व दिशा की ओर भी पंद्रह, फिर नेक्स्ट, फिर नेक्स्ट, फिर नेक्स्ट। तो आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार के चाप आपके कट जाएंगे। ये हमारा जीरो डिग्री अक्षांश रेखा, फिर हमारा पंद्रह, तीस, पैंतालीस और साठ की अक्षांश देशांतर रेखाएं, देशांतर का चाप कट चुके हैं। अब इन्हें देखिए किस प्रकार आपको मिलाना है। अब आपको चाहिए एक स्केल, क्या है, हमारे पी पॉइंट के ऊपर रखकर और हमारा जो पहला चाप कटा था देशांतर का उसे मिला देना है हमारी जीरो डिग्री अक्षांश रेखा से। ठीक है, कुछ इस प्रकार से, इस प्रकार मैं भी आपको दिखा रहा हूँ, इस प्रकार, इसी प्रकार नेक्स्ट, और इस प्रकार हमें सारे चापों को मिला देना है लाइक this. इसी प्रकार जिस तरह इधर मिलाए हैं इसी तरह इधर भी मिला देंगे ये सभी चापों को। तो देखिए ये हमारी देशांतर रेखाएं खींच चुकी हैं। अब हमें करना क्या है, जो भी जो एक्स्ट्रा है ये और ये, इन सबको हमें इरेजर की सहायता से समाप्त कर देना है, फिर मिटा देना है कुछ इस प्रकार सभी को, इसको और इनको। अब हम इन पर मान दर्शाएंगे, ये रहेगी कुछ इस प्रकार, ये हमारी हो जाएगी जीरो डिग्री अक्षांश रेखा, फिर ये पंद्रह, तीस, पैंतालीस और साठ। और इसी प्रकार इधर भी पंद्रह, तीस, पैंतालीस, साठ। और इस प्रकार अक्षांश रेखा भी दर्शाएंगे, जीरो डिग्री, पंद्रह, तीस, पैंतालीस, साठ और पिचहत्तर। और इस इधर भी इसी प्रकार जीरो, पंद्रह, तीस। तो आप देखिए अब हमारा शंकु प्रक्षेप विधि, साधारण शंकु प्रक्षेप विधि तैयार हो चुका है। अब आपका कंप्लीट डायग्राम तैयार हो चुका है। बस आपको यहाँ पे लिखना है मापनी, जो कि हमारी एक अनुपात जितनी थी वो मापनी आपको यहाँ पे लिख देनी है। आपका डायग्राम तैयार है। आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सीट के साथ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक अवश्य करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, साथ ही साथ बेल आइकन ऑन कर लें, क्योंकि मैं बीए से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूँ। साथ ही मैं first year, second year, third year सभी से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूँ। धन्यवाद आपसे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।